श्राम्यक्म स्टूडेंट्स यो हमारा लैक्च्चर था इसमें हमने हमें प्रजेक्ट इंटीक्रेशन मैंजमेंट की था तो जिस में हमने सब वहाले उसको देखेशन करना है तौ किस तरह से उसका चार्टर इसको डिशार्ट मनेजिस्ग करेंगे मनेज्म किरेंगे वालेकिम स्लाम पर्जेक्ट जो एग्जेक्उशन होगी उसको किस तरह से आपने करना है ठीक है पर्जेक्ट की एग्जेक्उशन जो है उसकी ट्रेक्टिंग और मुनिट्रिंग जो है उसको मैनेज किस तरह से आपने करना है और फिर लास्ली जो है वो आपने जब complete एक project बना लिया ठीक है उसको फिर integrate किसले से करना है और अगर कोई change को चेंज को किसले से integrate करना है और last पिर आपका जो final software product है यह ज़ो आपका project है उसको वो उसकी closing है तो यह कंप्लीट हमारा जो सॉप्ट के परजेक्ट इंटिग्रेशन मैंजमेंट है, उसमें यह एक्टिविटीज इंक्लीड होती है हमने वन बाइवन को देख लिया था कि जो परजेक्ट चार्टर जा है, इसको हमने देखा, परजेक्ट स्कॉप स्टेटमेंट है यह देखा करें, एक प्रजेक्ट चार्टर आएंगाना है यहाएगाना है routine नौन क्वार्टिज चार्ट कि प्लाने ड्रहिए a call उपर्जेक्ट चार्टर जिस्ताबन guit rr कंप्ली घंटेशन यह मारिवसर के इंटार जो तो आपने एक design बनाया होता है planning के दुरहन तो उस design के शो करना था कि हम इस तरह से हमारा project जो है वहर करेगा तो आप जो है क्या agreed है इससे ठीक है हम इतना budget आएगा इतना जो है इस project को लिए इतना time हमें required है तो वह सारा कुछ आपने customer के साथ share करना होता है तो उससे फिर आपने agreement किया ठीक है वो project charter के अंदर include होगी है फिर आपने की scope statement आपने लिखने होती है कि during planning जब आप कर रहे होते हैं अपने project को आपने किस तरह से आगे further develop करना है तो planning में आपने देखा था कि हमें जो है एक software statement बनाने परती है कि में आपने software का scope define करना होता है उसकी boundaries, उसकी functionalities, उसके जो input or input किस तरह की होगी तो सारह कुछ आपके scope statement में आपने detail बतानी होती है फिर project management plan था जिसमें हमें देखा था कि project management plan के अंदर complete जो activities है जो software process के activities, उनकी distribution किस तरह से हमने करनी है कौन सा team members को हमने कौन सा task assign करना है ठीक है और throughout the project जब हमारा complete होना है तो उसकी management किस तरह से होगी, software की management किस तरह से होगी जो हमने management tools हमने use करने हैं project के लिए उनको किस तरह से implement करना है जब उसको पात फिर आप अपना जब work है वो project को पर start कर देते हैं तो फिर उसको direct करना directing और managing project execution के आप में जब अपने प्रोग्राम अपना जो project है उसके working स्टार्ट कर दी है तो उस वो जो उसके directing से मुराद यह है कि जिस जो goals आपने set की है start पे planning के दुरान में जो आपने बताए कि हम मरा project इस तरह से work करेगा तो वो जो आपने objective सेलेक्ट की हैं जो milestones आपने सेलेक्ट की हैं तो उससे को फिर क्या हम जब अपर during program execution project execution क्या हम उसी goals की तरफ move कर रहे हैं और उसको manage किया जाता है फिर और फिर जो है last जब आपने फिर जब कोई कोई जब आप project बना रहे होते हैं तो उसकी monitoring और controlling भी सासाथ पर उस अपने work की कर रहे होते हैं जब इस तरह से आपका project complete आपने different modules के उपर work करते हुए project की activities को different engineering techniques हैं को use tools और techniques को use करते हुए कर लिया work तो फिर आपने आपने का करना होता है अपने सारे work को जो है integrate करके आपने project को close करना था तो यह student हमने last lectures के अंदर यह include यह पढ़ लिया था कि project integration management से क्या मुराथ है और इसके अंदर जो यह different activities हैं इसकी हमने statements हैं हम understand कर लेती हैं तो आज जो है वह हम basically देखेंगे के project की selection अगर आपने करनी है तो strategies for planning and project selection what does it mean strategy planning involves determining long term objectives predictive future trends and projecting the need for the new products and services तो student के लिए आप कोई भी नया project आप बनाना चाह रहे हैं तो project की selection की जाएगी वह basically new trends आपके चल रहे हैं और आपको project की services required हैं उसकी बेस पे आप काह रहे होंगे organizations often perform a SWOT analysis तो analysis यह कौन साय SWOT analysis basically क्या होता है जिक तक जब भी आपने कोई project select करना है तो उसमें हम SWOT analysis SWOT analysis means analysis strengths, weaknesses, opportunities and threats तो जब भी आपके जो manager है उसने कोई भी project जो है जब भी आप कोई project की selection करते है IT project की selection किसी problem को solve करने के लिए तो आपने यह चीज़ देखना है कि जो हमारा जो project है उसके strengths क्या है यानिके वो इसको आपने analyze करना होता है उसके weaknesses को आपने analyze करना होता है उसकी opportunities को और जो threads हैं उसके लिए यानिके श्रेट सम्रादी है कि security के हवाले से उससे software होते है आपके जहां पर आपकी secret information आप उसको आपने देखना है उसको make sure करना है कि कौन सा project यह हमें ज्यादा security प्रवाइड कर रहा है ठीक है और जिसकी weaknesses काम है जिसकी student काम है जिसकी जो है उसकी strength अच्छी है तो as part of the strategy planning organizations strategy planning हम कर रहे होते है मैं आपको बदाया था जब हम requirement gather user से कर लेकते है तो next phase होता है वो planning का होता है आपने user के requirement के मताबिक अब plan करना होता है कि हम project को इस इस way में बनाएंगे यह इस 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 यह हमारी cost होगी और इतने time schedule में इसको बनाएंगे यह हमें हमें resources required है तो strategy planning जो organizations करती है वो क्या उनमें action perform होते है adapting find potential projects कि कौन-कौन से projects to select which project to work on कि कौन जो project है वो ज्यादा efficient work कर रहा है यह हम देखेंगे different types के जो है आप method पढ़ेंगे जिसमें आप analysis कर रहे हैं तो formalize project initiation by teaching a project charter तो project charter जो है आप कर रहे होते है कॉस्टमर्स के साथ तो उसको जब आप उसकी भी जब आपने कोई भी project select करना है तो फिर आपने उसका चार्टर जो है वो confirm करना होता है कि आया हम इस project के उपर work करें तो जब आज़ी हो जाती है आपके जो customers है पिर आप उसके पर work start कर रहेते है तो IT planning process के अंदर क्या का चीज़े include होंगी कि जब आपने planning करने होती किसी भी information technology के project के लिए उसको develop करने के लिए तो उसके लिए क्या का include होंगी तो information technology planning stages सबसे पहले इसने बताए information technology strategies ties information technology strategies to mission and vision of the organization identify key business areas कि सबसे पहले जो है वो आपका main जो है वो मक्सब वो आपने अपना organization का vision है और जो business area key business area है उसका mission है यानि कि आपके business perspective के लहाज से आपने अपने जो कोई भी जो project की planning आपने करनी है वो आपने organization के जो आपका vision है जो basic vision है या जो basic need है जो requirement है उसके कार्डंगी करनी होती है second business area analysis document की business processes that could benefit from information technology तो क्या हम information technologies को business perspective के लहाज से use कर सकते हैं तो यह आपका second आपका point है third project planning define potential projects define project scope benefits and constraints के project planning जब आप कार रहे हो तो आपने अपने अपने पर्जेट की जो scope definition होती है वो include करनी होती है वो आपने identify करनी होती है हमारा scope क्या है project का फिर हमारे क्या वो जो हम project बनाना चाहरे हैं जिस problem को हम computer के जरिए information technology के जरिए सॉल्व करना जा रहे है क्या वो हमारी organization के लिए beneficial भी होगा और कौन-कौन से constraint होंगे उस project को यूज करने के लिए यह आपके project planning के लिए पिर last जो है वोर source allocation होती है select information technology projects assigning resources तो फिर आपने different type के जो IT planning process आपने IT को यूज करने business के लिए तो first of all आपने IT जो information technology है strategy planning करनी है कि हमारे organization का vision क्या है फिर उसके लिए आपने business area analysis करना है फिर project planning करने है और resource allocation करनी है यह resource allocation जब आपने project select कर लिए फिर आपने उसको क्या-क्या हमें hardware required है क्या-क्या software required है अपने organization में इसको implement करने के लिए उसको use करने के लिए तीक है तो आपने select information technology projects तो आपने project से select करना है resource allocation के लिए और फिर आपने उसको software यह hardware required है वो resources परवाइड कर देने है ताके फिर यह complete आपका IT का planning process है कि जब आपने information technology को अपना system जो है एक information technology को use करते होगे organization को run करने तो उसके लिए यह चीज़े होगी उसने बताया हमें 4 जो है आपने चीज़ें देखने होगी information technology strategy planning business area analysis आपने करने हो project planning करने और source allocation करने है यह आपके IT planning process process की division है अब next student आपने आपने कोई भी project आपने select करना है अपनी organization के लिए उससे पहले इसने बताया है aligning IT with business strategy आप देखे IT जो है information technology की अपनी कुछ strategies कुछ अपने जो हैंवेश के rules होते हैं इसको business strategies होती है business की business को run करने के लिए strategies होती है कुछ आपने predefined rules बनाए होते है तो इन दोनों को हमने अगर आपने IT को यूज करना अपने business के लिए business work के लिए तो उसके लिए इसको aligning करना बहुत हो रही है this is consistently the top concern for CIO research show the supporting explicit business objectives in the number one reason cited for why organizations invest in IT projects तो जो आपकी top level management होती है CIOs और होती है वो आपकी business की strategies को देखने कि हमारे business को क्या need है कि हम information technology को use करते हुए जो अपने business जो है वो इसको groom कर सके इसको enhance कर सके और efficiently इसको work business को run कर सके तो an organization strategies plan should guide the IT project selection process तो जो आपने organization के strategies plan है कि आपके organizations किस तरह से run करनी है ठीक है उसके strategies plan होते हैं वो आपको guide करते हैं IT project की selection के लिए क्यामने कौन सब project है उसको अपनी organization के लिए use करने है many IT systems are strategies because they are directly support key business strategies तो कुछ ऐसे हमारे आप project होते हैं IT के project होते हैं उनकी strategies कुछ इस तरह सोते हैं कि उनकी directly use कर सकते हैं business के strategies में तो आपको आपको अपने college का management एक आपका system है तो उसके management system है वो mostly यसा होता है कि standardized management process होता है जो आपका जिसमें आपके semesters को आपके attainments को आपके students की हैं आपके पीछे से वालतीकों के services बगर आपको आपके एक जो वो strategies उनकी organization की strategies होते हैं college की strategies होते हैं mostly जब हम commercial software बनारे IT का project बनारे होते हैं college management system तो उसके strategies जो हैं वो अलमुस्ट उसके काड़ने ही होती है तो वो और रेक्ली भी हम स्पोर्ट कारी होते हैं हम उसको use कर सेते हैं just little bit change हमें करना पड़ता है कुछ और requirement कर देता है कोई college का head है इस तरह से यह हमारे प्रेंट होना चाहिए वेबसाइट का जो अगर हम college management college के अपनी website तो यह यह चीज़ें उसके अदर मैनिज होने चाहिए कुछ काफी ऐसे component होते हैं यह यूसेबल हो सकते हैं हमारे जो परजेक्ट के जो आलएडी पहले हम यह आईटी के परज़ेट बनाए होंगे college management के जस्त हम उसी को integrate करेंगे business का जो उनके rules होंगे जो उनकी business requirement उसके काड़ होंगे यह यह इग्जेंपल से ने बताई है यहां पर आप IT के जो परजेक्ट जिस्ता से वर कर रहा होता है और जो यह business जिस्ता से वर कर रहा है इनकी जो strategies है वो almost map कर रही होती है तो हम इनको directly भी यूज कर सकते हैं IT project को हम just little bit change करते हुए वहां पर यूज कर सकते हैं तो जब आपने परजेक्ट सेलेक्ट करना है अपने ओरगनेशन के लिए है तो उसकी selection के methods के हैं There are usually more projects than available time and resource to implement them कि हमारे पास यह है कि एक problem को solve करने के लिए एक से ज्यादा projects हो सकते हैं एक से ज्यादा ways हो सकते हैं उनको solve करने के लिए तो हमारे पास जो best way है यह best project जो हमें select करना है जो कि हमारी organization के लिए beneficial हो तो उसको selection किस बेस पे होती है method for selecting project includes focusing on broad organization needs तो पहला जो main हमारा focus होता है वो जो organizations की जो needs हैं वो है second categorizing information technology projects फिर आपने उस organization needs के कारड़नी देखना है कि कौन-कौन से project ऐसे हैं IT के जो कि हमारी organization की needs को fulfill कर सकते हैं उनको फिर आपने categorize कर लेना है performing net present value are other financial analysis तो हम अब कुछ analysis देखेंगे कि जो analysis हम perform करते हैं कि अगर हम इस IT project को use करेंगी अपनी organization के लिए तो हमें जो है वो कितनी हमारा budget क्या होगा और हमारी investment कितनी होगी तो हमें जो हमें जो है वह कितनी budget होगी हमें मिले कि इससे क्या हमें reward मिलेगा तो financial analysis भो भी किया जाता है using a weighted scoring model फिर एक weighted scoring model है तो हम जो है वो IT जो projects होते हैं उनको उनकी जो है वो classification का रहे होते हैं और जो best हमारे लिए उसको select का रहे होते हैं implementing a balance score यह भी एक technique है इसको use करते हुए जो आपने क्या करना है जो जो organization की need है उसके लिए हासे जो IT projects आपने मजूद हैं इसको solve करने के लिए और जो पुलाइ के लिए उसके लिए फिर जो balance score की technique है ठीक है balance score की technique से मिला लिए है कि आपके पास जो business जो आपके business needs बिजनेस की जो expenses क्या IT का परजेक्ट है जब हम उसको use करें तो हमारे जो है क्या हमें उसके reward बगएर जो है अगर एक IT project without IT project हमें क्या जो है अपनी organization के business उसके reward था और जब हमने इसको IT project को implement किया तो फिर क्या reward है तो इसको हम इसको इसपे भी हम जो अपना IT project की selection है वो कर सकते है इन प्रैक्टिस organizations usually use a combination of these approaches to select project Each approach has its points and cons यह उसने कुछ approaches बताई हैं यहां पर अपनी approaches को देखेंगे यह approaches कौन कौन से हैं किस तरह से यह work का रही है तो यह student की आपनी जब कोई भी अपना project, IT का project अपनी organization के लिए नऄदोस पर वे और मिलाष से लिए अपनी पर बताएं डिज़ए ज़िए और यह ज़ेवकोगत करनी आप देश से शहां नऄं यह ओड पनीज़ जलै अवरस्टाब्स D तो इसको हार एक परज़क्ट की जो है उसको हम फानेंशियल एस्टिमेट करना या फिर इसकी जो है वो देखने कि क्या हमरी उसकी जो है जो हम इसके लिए कुछ अनायल्सिस कर नहीं बढ़ते हैं, इसके वेडर निए गॉल रफली तो काउंट इनिस प्रज़क्ट कौन कौन से क्रिटेरिया हैं, जाप इस प्रजक्ट नायूट करेंगाया है, तो उसको मची जो धूर बेरेंड विल्टिमेट काउंगाया परज़ वे हैं थोज सबस्क्राया है, requires the extendài हो तो तो सबस्क्राइब लिए तो तो वो आपने पर थे आपके के रिक लिए के लिड़ इन आपि हम लग दूशन। तो हम्मेंब बात कीचिकिए कि जब अपने तॉमने और इसक्से करनी है तो सबरे देखनें कॉन इसक़्ोंसी परज्च्ट हमारे लिए सब्सक्स आठ मिआ इए इत्ष हमारी बिसनीसि की ओहिस मियूट' फिर आपने फर्दर आगे कितों अव्कники करना उतango Briangen One Categorization is the impute for the project Responding to a problem is an undesirable situation that prevents an organization from achieving its goal Systems law needs upgrades So, first of all, what is your Categorize? First of all, what are our problems? What are our goals? Systems? If you have a project that you have selected The IT project Every project The capability of working is different obviously First of all, when you have a project you have to see what is its availability and what is its reliability and what is its response time An opportunity is a chance to improve the organization creating a new product So Second First, it has told you that you have a problem Second, opportunity Opportunity means that you have a project that you have an opportunity that you can improve your organization by using soft IT project A directive A directive is a new requirement imposed by the management government or some external influence medical technologies media technologies must meet government requirements What are our goals? government and some external influence government can influence and other media technology and what we use media must meet government requirements If you have an IT project then it should be authorized It should be authorized The government's policies don't have to debut because you have to use any IT project so it should not be that the government's policies are under our project to run and other categorization is how long it will take to do and what it is needed second categories we will do what the project is how long it will take to do and what it is needed and how long it will take to do and how long it will take to do and what is the overall priority of the project after that there is an overall priority that you have IT projects are available so our organization does not work in one product and in the organization also you have different categories of working so let's implement the project and you have to see what project is for which organization and work we need some IT project so you have to solve your business and implement and implement you can implement it and you can categorize it and you can categorize and we have to do financial analysis in your paper and you have to return of investment and net present value so we can see how we are doing financial are often important in selecting projects are never ends in themselves financially they are always a mean to an end cash then is cohesion and the project never ends I told you that you give organization is used years years it has changed business strategies and plans to change so when you change project then you have to change project to do analysis so there are three primary methods for determining the financial values of the project so there are primary methods for determining the financial values in order to make their case in order to make their when you analysis you have analysis the project managers should familiar to what analysis is the net present value is worth more than a dollar earned five years from now and first the dollar is increasing with the passage of time so this means that is a method of calculating the expected net entry gain or loss from a project by discounting all expected future cash inflows and outflows to the present point in time basically the net present value basically method which is expected net entry gain or loss that is the expected loss and how much inflow was our money and our outflow all are present time in to project with a positive NPV should be considered if financial value is a key certain because that means the return from a project exceeds the cost of the capital so the higher the NPV the better the project will be high means that you will see the input and output that you have invested and how much and how much we got to return so if the NPV value is positive and higher it means that your project is much more efficient is the net present value is the difference between the present value of cash inflows and the present value of cash outflows so let's show you this I will show you this formula that net present value is your net present value is equal to present value of net cash flow so we compute it each cash inflow outflow is discounted back to its PV present value and then they are summed so you have this NP value if you compute then you have this initial investment that means the CEO is your initial investment plus you have to sum ct over i 1 plus r whole power t okay so we will see what is ct r and what is n so first of all we will talk about here t the time of the cash flow how much time for cash flow and the total time of the project when you are doing project analysis when you are talking about 2 years or 5 years the total time of your n represents and then r the discount rate the rate of return that could be earned on investment in the financial market with the similar risk the amount of cash at the time the amount of cash at the time in the financial market that you are doing for your business and the last CEO is your initial investment and how much investment you have started to run in the business and how much investment you have to run your business to run your business and the is just you have to have to have to have आग हम यहां पर वो अब यहां पर देखें यह गिवन है की आग wydaje आपके पास यस तरह से है क्या आपके वाहाई और ए Bay akin वह कि आपके और जो टॉटल जो प्रेजनट वेल्य है और वह यह जो इसमा पर इसकानट engagement जो श्क्कानट अगर वह श्कुस परसन है अगर तो आपके पास वेल्यु है आपकी कैस जो आपने इन्फ्लो किया है तो कैश्ट जो आप आपमेंगेंवेस्ट किया है अगर उसकी एतनी वेलिया तो इसके जे लिए आपकोंट रेट के है वो 6 है तो यह इनदिफरेंट जो है इसका यह जो ढ़र किया गया है नेट प्रेजन वैली उनेल्न सेज में एक अगर 1,000 डालर है और जो है वो अगर उसमें आपके पास 1.06 तो आप जैसे जैसे आपका टाइम येर्स हो रहे हैं आप जो है वो पावर्स इंक्रीज कर रहे हैं जो आप ये जिस कर रहे थे इसको जो है वो यहां पर एक्जामपल आपको क्लेर होगे जारा कि नेट प्रेजंट वैल्यु जो है वो फिस तरह से कंप्रूट कर रहे होते हैं तो यह आपका डिस्काउंट रेट आपमें बता दे के हमारा इतना रहा है कि यामने कितने परसन बिंजनस में डिसकाउंट आपको दिया था और परजेक्ट 1 यॉप फिर्स टियर फिर्स टियर का बताया गया और टोटल जो इन्वेस्टमेंट बताइगे फिर्स्ट ये में इतनी इतना benefit हुआ यह benefits आपको dollar side में given है और हाँ कि ने आपने Heute कि मआ चैस्ट आपको कम्पूरेंच आपक चैस्ट पोट्स प्राज्ञों मो程 कि आ रमीजबंगे था रदान फहीं तो उन ने प्राजद वैल्यूर tasty लिट्ऊ using a b1 की patent अउन्ड तो और नेट प्रेजिंट वैल्य है B1, B6 और F16 तो यह बिसिक नहीं वो इसको अप्लाई किया गया है एक्सेट में हमने एक प्रेजिंट वैल्य करनी है तो B1 जो है वो आपका यह यह यानिकर 10% जो है B1 जो है वो वैल्य है फिर B6 है B और यहां से आपके पास यह 6 है यह प्रेजिंट वैल्य हम यहां पर पुट करें है फिर B6 है B6 यह है यह आपकी जो कैशफ्लो की फाइव एच्फ्लो की टोटल जो आपने पाँच सार की टैस व्लू हुआ है वो वैल्य है इन वैल्य कोप्यूट करते हुए आपने जो है ये net present value calculate की है net present value जो है वो आपके two, three, one, six है यह यह इतना आपको जो है advantage हुआ जब आपने आपने first year में इतना जो है वो benefit होआ second में इतना, third में इतना तो total overall जो आपको net present value जो है यह बता लिए कि यह positive आपको आपने जी है two, thirty, one, six इसका मतलब है यह project जो है efficient रहा है तो अब यहाँ पर इसने बताया कि project two जो है इसने बताया कि इसकी पर हम net present value देखें तो यह वो ही इसकी भी इसने बताया कि per week, per year हमने यह यह इन्वेस्ट किया था initial investment हमारी यह थी और जब compute किया वो ही formula जो है वो B1 वो ही same कि सबसे पहले आपने इसने जो है वो discount rate जो है B1 मीन के आपने discount rate और B13 मीन के आपने जो है वो cash flow की value जो है initial जो first year की cash value है वो और इसने जो net flow net present value compute किया है इन दोनों net present value पर रिकोर करें अब अगर आप cash flow का देखें cash flow जो है अगर आप इसको साम करें तो 5000 ही आ रहा है इसका 5000 डालर इसका 5000 डालर है लेकिन net present value अगर आप compute करें दोनों के पर जड़ेक्ट तो वो आप देख रहे हैं कि इसमें डिफरेंस है यहां पर 2, 3, 1, 6 डालर आई है और यहां पर 3, 2, 1, 6 डालर आई है तो note that total are equal but net present values are not because of the time value of money तो student इसका मतलब है फिर इन में से कौन सा ज्यादा efficient आपका project है यह second जिसकी net present value जो है वो ज्यादा है जिसकी net present value ज्यादा होगी वो budget आपके लिए ज्यादा efficient होगा तो यह भी same वैसे ही example इसने बताई है कि आपने जब compute करना है तो आपने per year जो है वो total cost कितनी है discount rate कितना है discount कि benefits कितना है तो इसको आप सारे chart चार्ट अब हमने ऐसा second जिसकी है यहाँ पर उसने बढ़ाया net present value calculation के लिए क्या-क्यादा आपने करना है calculate the net present value use net present value function in Excel तो Excel के अंदर हमारे पास net present value का function already value से मुझूद होता है तो उसमे net present value discount rate देखें हम वह मैं आपको बताया था हम last slide में के discount rate होता है cash flow की range होती है तो calculate total discount benefits and total discount cost यह आपने calculate करना है net present value is benefit यहाँ पिर cost benefit net present value यहाँ पर इसे करें तो आपको प्रवाइड होता है benefit minus cost कि कितना जो है वह benefit होगा उसमें से cost total cost project किया है उसको minus करें net present values यहाँ आपको वो प्रवाइड होती है net present value से आप analysis कर सकते हैं कि कौन सा project यहाँ हमारे लिए जारा best है और तो student second return of investment है यह जो example यहाँ पर शुट किया गया थी यह देखें यहाँ पर return of investment compute किया गया है और हम ऐसा कि coming lecture के अंदर return of investment पढ़ेंगे कि return of investment क्या होती है इसको compute किस तरह से किया जाता है तो student आपने net present value net present value यह देखी हम आरे पास पांच यह 10 साल आपने इस project कर यूज किया है उसके बाद फिर आप analysis करते है कि हमारे पास किस तरह से cash flow और जो cash flow था ठीक हमने जा investment किये थी उसलिए काड़ेंग नहीं हमारे लिए क्या यह project efficient रहा है इससे हमें benefit होगा इस organization को अगर वह beneficial रहा है तो आप उस project को ही use करेंगे आगे further अपनी organization को run करने के लिए लेकिन अगर first करेंगे वह आपका NP की value है वह less है तो आपके करेंगे फिर जो दूसरा project हमें उसको replace करना पड़ेगा को second project है तो वह select करना पड़े तो project का analysis जो आपने करना है वह basically जो आपकी investment cost flow है उसकी base पे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कारेंगे है हुआ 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 हुआ